हलो बच्चो कैसे हो बच्चो आज हम पाठ पढ़ेंगे चूहों म्याओं सो रही है कौन सा चूहों म्याओं सो रही है बच्चो इस पाठ में देखेंगे कि बिल्ली सो रही है और चूहें क्या कर रहे हैं देखते हैं चूहों म्याओं सो रही है घर के पीछे छत के नीचे पा क्या है यहां कहा गया है कि घर के पीछे और छत के नीचे यानि घर के अंदर भी पाऊं पसारे पूँच समारे पाऊं पहला कर और पूँच को समार कर देखो कोई मोसी सोई नासों में से सासों में से देखो यहाँ पर कोई मोसी सोई हुई है अरफात कोई बिल्ली सोई हुई है नासों में से सासों में से वह सास ले रही है और सोई हुई है घर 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 हो रही है चूहू म्याओं सो रही है घर घर हो रही है बच्चो वह खरांपे लेकर सो रही है और चुहों म्याओं सो रही है बिल्ली सो रही है बिल्ली सोई खुली रसोई भरे पतीले चने रसीले देखो बच्चो यहां क्या है बिल्ली सोई हुई है और रसोई खुली हुई है पतीले भरे हुए है जिसमें रसीले चने भरे हैं पतीले खुला हुआ है जिसमें के रसीले चने भरे हैं उल्टो मटका देकर जटका जो कुछ पाओ चट कर जाओ देखो बच्चे यहां क्या कहा गया है उल्टो मटका यानि मटके को पलट दो देकर जटका एक छोटा सा जटका देखा उस मटके को पलट दो जो कुछ पाओ चट कर जाओ और उसमें जो भी कुछ हो, उस सब को तुम चट कर जाओ, यानि खा जाओ आज हमारा दूद दही है, चूहों म्याओं सो रही है देखो बच्चों यहाँ चूहें क्या कह रहेे हैं कि चूहों आज बिली सो रही है और आज जितना भी यहां दूद और दही रखा है वह सब हमारा है मूच मरोडो, पूच सिकोडो, नीचे उत्रो, चीजे कुत्रो देखो बच्चों, आज चुहू की मोज आ गई है वो क्या कहते हैं? कहते हैं कि मूच को मरोडो और पूच को सिकोड लो, नी पूच को जादे लंबी मत पहलाओ और नीचे उतर जाओ, और चीजे कुतर डालो जो भी तो है मिलता है, उन सब को तुम कुतर डाले आज हमारा, राज हमारा, करो तबाही जो मन चाहिए यहां क्या कहते हैं? चुहें यहां कहते हैं कि आज हमारा है आज जो भी कुछ है वो हमारा है और राज भी आज हमारा ही है क्योंकि बिल्ली तो सोई हुई है करो तबाही जो मन चाहिए आज तुम उतनी तबाही कर लो जितनी तुम्हारी मन को अच्छी लगती है देखो बच्चों आज मची है चूहा शाय यानि चूहों की दोड़ मची हुई है आज जो भी कुछ करेंगे वह चूहें करेंगे क्योंकि बिल्ली तो आज सो रही है और चूहों को अब किसी का भी डर नहीं है इसलिए आज जो भी कुछ करना है जो भी कुछ है वो सब हमारा है चाहे हम पतीले में से चने निकाल कर खाएं चाहे दूद दही पिएं और चाहे सभी को सभी मटकों को उलटकर पलट दें ये सब कुछ है आज हमारा है बच्चों ये पाठ हमने पढ़ा इसके कविता आप लिखेंगे पौपिमेंग और चित्रभी बनानिया, धन्यवाद।